चलिए स्टार्ट कर। देखिए यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ आपसे आज के इस क्लास के अंदर Rajasthan College Librarian के फोर्थ कमिंग एग्जाम्स की, जहाँ पर आपका एग्ज़ाम होना है और आपके यहाँ पर आपके दो पेपर्स होने हैं, पेपर वन और पेपर टू। दोनों ही पेपर्स आपके 75 मार्क्स के आपके पेपर्स होने हैं। बहुत कुछ हम लोग पाठ्यक्रम जो है यूजीसी एनटीए नेट के अकॉर्डिंग कर चुके हैं और अब जो पाठ्यक्रम आपको बचता है यानी कि जो चीज़ें हैं उसको हम लोग यहाँ पर एक एक करके रिवाइज करेंगे और प्लस साथ में कहाँ कौन सी चीज़ कैसे पढ़नी है उसकी बात करेंगे। मैं दोनों ही पेपर्स के अंदर, हर पेपर के अंदर दोनों के अंदर पाँच पाँच यूनिट्स दे रखी है और पाँच पाँच यूनिट के बारे में हम लोग डिटेल में बात करें। देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको एग्जाम के बारे में यहाँ पर बता दूँ क्योंकि अब कहाँ पर कैसे तैयारी करनी है। आप जो अपना जीके का पेपर शायद आप लोग दे चुके हैं यहाँ पर, तो हम फिलहाल क्लास के अंदर बात कर रहे हैं कॉलेज librarian, कॉलेज librarian की वैकेंसी के बारे में बात करें यहाँ पर। और पाठ्यक्रम के अंदर जो है आपके यहाँ पर तीन पेपर थे, आपके पेपर वन है आपका, पेपर टू है आपका और तीसरा आपका पेपर थ्री है। पेपर थ्री आपका राजस्थान का, ओके, राजस्थान का जीके ये पेपर आपका जो है कंप्लीट हो चुका है, ये this paper has been done. तो आपका सेवन्थ ऑफ जनवरी को आपका यहाँ पर एग्जाम हो चुका है। अब जो आपके एग्जाम्स हैं, आपके पेपर वन यानी कि ये भी आपका लाइब्रेरी साइंस का पेपर है आपका और ये भी आपका लाइब्रेरी साइंस का ही पेपर है, ठीक है। तो फर्स्ट और सेकंड पेपर आपके दो पेपर आपके सेम अगेन यहाँ पर सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस का पेपर आपका यहाँ पर होगा, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन यानी कि मार्क्स का पेपर आपका यहाँ पर होगा। ये दोनों पेपर है और इन दोनों की डेट जो है आपकी ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई जो है आपकी डेट डिसाइडेड है। मैं इन्हीं पेपर्स की बात करूंगा। यहाँ पर ये जो सीरीज़ है आपकी Rajasthan College Librarian की सीरीज़ है, यहाँ पर हम लोग इन्हीं पेपर्स के बारे में डिटेल में बात करेंगे। मैं सबसे पहले आपको अकॉर्डिंग टू द सिलेबस हम लोग चलेंगे। देखिए कुछ चीज़ें जो समस्या आमतौर पर यहाँ पर देखी जा रही है वो यहाँ पर यही चीज़ आ रही है कि सर कौन सी चीज़ें, क्योंकि बहुत कुछ सिलेबस जो है यहाँ पर नहीं मिल रहा है। नहीं मिलने का कारण ये है कि वो यूजीसी एनटीए नेट के सिलेबस से थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि नेट का सिलेबस आप कर चुके हैं। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि सेवेंटी परसेंट जो है वो नेट के सिलेबस से राजस्थान यानी कि जो आरपीएससी ने जो सिलेबस आपको जारी किया है ना, इसका जो सिलेबस आपको जारी किया है, ओके, तो आरपीएससी ने जो सिलेबस जारी किया उसमें आपका सेवेंटी परसेंट तो सिलेबस आपका मैच कर जाता है। किससे कर जाता है? ये मैच कर जाता है आपका, ओके, तो मैच किससे कर रहा है आपका N T A N E T यानी कि नेट से, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट का जो सिलेबस है उससे मैच करता है। लेकिन थर्टी परसेंट सिलेबस जो है वो आपका मैच नहीं करता है, तो वो आपका डिफरेंट है। तो हम लोग यहीं से उसको पढ़ना शुरू करते हैं। मैं अकॉर्डिंग टू द सिलेबस सारी चीज़ें हम लोग बात करेंगे। तो दोनों ही पेपर है, दोनों पेपर के अंदर यानी कि अगर मैं बात करूँ आपसे पेपर वन की, तो आज की क्लास के अंदर हम लोग स्टार्ट करेंगे, इट्स द पेपर वन, ठीक है। तो पेपर वन है आपका और पेपर वन के अंदर भी जो है आपका सबसे पहला टॉपिक है कौन सा, आपको हर पेपर में आपकी पांच यूनिट है। मैं आपका पेपर वन के अंदर भी यूनिट वन की बात करूंगा और यूनिट वन किसकी है, तो unit one is related with the some topics है यहाँ पर। पहली it's it's knowledge management.
Knowledge management की बात करते हैं। नॉलेज मैनेजमेंट का मतलब सीधी सीधी बात है, क्या कहेंगे हिंदी में इसको कहते हैं ज्ञान प्रबंधन, ठीक है। तो ज्ञान प्रबंधन की यूनिट जो है आपको यहाँ पर पढ़नी है। तो नॉलेज मैनेजमेंट अपने आप में देखिए कुछ चीज़ें हैं। बेसिकली मैं पहले आपको कॉन्सेप्ट पर लेकर चलूँगा, फिर देन बाद में कि क्वेश्चंस यहाँ पर कैसे बनते हैं, क्या चीज़ें, क्योंकि पहले आपको पूरा का पूरा आपको इसको थ्योरेटिकल, यानी कि यहाँ पर अगर आपको चाहिए तो आपको पढ़ना क्या, आपको थ्योरी पढ़नी है, थ्योरी के साथ जो आपको पढ़ना है कॉन्सेप्ट, तो थ्योरी एंड कॉन्सेप्ट अगर ये दोनों चीज़ें आप कंप्लीट कर लेंगे तो देन तीसरे लेवल पे आप जो आप आएंगे वो हम लोग किस पे आएंगे, एमसीक्यूज़ के ऊपर आएंगे। तो एमसीक्यूज़ से पहुंचने से पहले आपको थ्योरी एंड कॉन्सेप्ट पढ़ना जरूरी है, क्योंकि थ्योरी और कॉन्सेप्ट पे आमतौर पर देखिए एमसीक्यू तो बनते हैं आपके ना, लेकिन इसमें प्लस आपके एक रीजनिंग और असर्शन वाला पार्ट भी बनता है, यानी कि आपको ये जब तक आपने थ्योरी बहुत अच्छे से या बेहतर तरीके से नहीं पढ़ी है तो आपके रीजनिंग और असर्शन वाले जो क्वेश्चन हैं वो आपके जो है वो सही नहीं हो पाते, ठीक है। चलिए इसी को लेकर चलते हैं, मैं कुछ चीज़ों के साथ आपके यानी कि डेफिनेटली हम लोग कैसे इसको अध्ययन करना है उसकी बात करते हैं। जो आपका प्रिस्क्राइब सिलेबस है मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए यहाँ पर सिलेबस ही आपको दे रखा है, it is on the screen, आप इसको देख सकते हैं साफ साफ। मैं एक एक करके सिलेबस के ही बारे में विचार करेंगे। सिलेबस को पूरा ध्यान से देखें क्या क्या चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है। देखिए ये आपकी यूनिट वन दे रखा है आपको, ओके, और unit one it is clear. मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ ताकि आपको देखने में शायद थोड़ी सी सहायता होगी। Is it clear? यहाँ पर देखें आप थोड़ा सा ना जी, now I think it's clear. तो देखिए यूनिट वन की बात करते हैं, ये यूनिट वन है आपका, ठीक है। तो यूनिट वन के अंदर आप क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। पहला शब्द क्या दे रखा आपको, नॉलेज दे रखा। नॉलेज की डेफिनेशन है, नॉलेज की ग्रोथ है, नॉलेज का टाइप्स है, उसकी नॉलेज की वैल्यू है। देन उसके बाद इन्फॉर्मेशन है, इन्फॉर्मेशन के भी इन्फॉर्मेशन का भी टाइप है आपका। देन इन्फॉर्मेशन का कैरेक्टरिस्टिक्स है, नेचर एंड द यूज है, conceptual difference between the difference between data, information and the knowledge, knowledge इन दोनों के बीच में डिफरेंस होना चाहिए आपको। देन उसके बाद कैप्चरिंग टैसिट नॉलेज, मेथड्स है, नॉलेज कोडिफिकेशन आपका। तो जो इंपॉर्टेंट शब्द है मैं आपको वहाँ पर क्लियर कर रहा हूँ। देखिए आप यहाँ पर जो जो इंपॉर्टेंट देखिए आप एक आपका आएगा टैसिट नॉलेज, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट शब्द है आपका, ओके। एक आपका डिफरेंस है किसके बीच में, तो डिफरेंस आपका किसके बीच में, डेटा, इंफॉर्मेशन, नॉलेज, ये आपको पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है। देन उसके बाद नॉलेज का कोडिफिकेशन, ठीक है, ये भी शब्द दैट्स अगेन इंपॉर्टेंट कि नॉलेज का कोडिफिकेशन है। देन इसके बाद टूल्स, प्रोसीजर, ठीक है, एक नॉलेज का मैपिंग है, इन सभी के ऊपर क्वेश्चंस बनते हैं आपके ना। देन नॉलेज का टेस्टिंग है, अगेन इसके ऊपर सवाल बनता है आपका। Then comparison task with knowledge management, ये हो गया आपका ना, ठीक है। देन इसके बाद सेकंड आपका नॉलेज मैनेजमेंट सिस्टम टूल्स है आपको, तो टूल्स के अंदर कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट आएगी जिसमें जिसमें नॉलेज मैनेजमेंट टूल्स जो है ये आपके लिए महत्वपूर्ण है आपके, ठीक है। देन इसके बाद mapping knowledge workers, again it's okay. Knowledge management के अंदर भी आपका एक लाइब्रेरी के अंदर नॉलेज मैनेजमेंट और ख़ास तौर पे जो है ये ये नोना का मॉडल है आपका, ठीक है ना, ये आपको इंपॉर्टेंट है, है ना, इसको नोना का मॉडल और केएम सिस्टम, यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर डेफिनेटली एग्जाम के अंदर जो है आपसे सवाल पूछा जाएगा। तो अल्टीमेटली इंफॉर्मेशन सोसाइटी के पार्ट अलग है। तो ये सिर्फ सिर्फ जो है किसका नॉलेज का। अब नॉलेज मैनेजमेंट की बात यहाँ पर हम लोग करेंगे। ये सिलेबस है, मैं सिलेबस को अब आपको एक्सप्लेन मैंने आपको करूँगा धीरे धीरे कि क्या क्या चीज़ें आपको पढ़नी है और कैसे आप इनसे आपस में एक दूसरे से आप इंटररिलेट करेंगे। और जब आप इसमें एक दूसरे से इंटररिलेट करेंगे तो डेफिनेटली जो है आपको यहाँ पर प्रॉब्लम समझ में आएगी, टर्म समझ में आएगी। तो पहले शब्दावली की बात करते हैं। शब्दावली से हम लोग कॉन्सेप्ट पे जाएंगे और कॉन्सेप्ट से एक्चुअल में क्या चीज़ें आपको पढ़नी है हम लोग से बात करेंगे। तो ये तो हो गया आपका सिलेबस। मैं सिलेबस के अलावा आपको जो चीज़ें आपको बताना चाह रहा हूँ, so that's an again important. हम लोग बात करेंगे यहाँ पर एक एक करके शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखिए, चार शब्द मैं लेकर चल रहा हूँ आपके सामने, उन चारों शब्दों से ही जो है पूरी कहानी आपके सामने चलेगी। ये चार शब्द कौन से हैं तो आप यहाँ पर बना लीजिए, है ना, इस तरह का एक डायग्राम बनाइएगा और फिर आप इसको पढ़ना शुरू करें। इनको मैं अलग अलग टुकड़ों में डिवाइड कर देता हूँ आपके सामने, ठीक है। तो इट्स सिंपल, क्लियर। तो पहला शब्द क्या है? पहला है आपका इट्स डेटा. डेटा के बाद आपका आएगा इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन के बाद आएगा नॉलेज, और चौथे नंबर पे क्या आएगा? It is wisdom. यहाँ पर इसके बीच में जो आप प्रोसेस फॉलो करेंगे तो प्रोसेस इस तरीके से जाएगा, यहाँ से ऐसे जाएगा, ये ऐसे जाएगा और देन ये आपका ऐसे जाएगा, ठीक है। तो ये तरीका ये रहेगा, यानी कि इसका इस डायग्राम को अगर आप देखेंगे तो इनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इसको हम लोग D I K W model कहते हैं ना। तो दिस इज नोन एज क्या कहलाएगा आपका, ये D I K W, D I K W model कहलाता है। It's M O D E L, D I K W model. और इसका जो फ्लो है, यानी कि जो चल रहा है, चलने का तरीका है कैसा है आपका, ये क्लॉकवाइज है। कैसे चलेगा आपका ये क्लॉकवाइज, यानी कि जैसे घड़ी चलती है तो घड़ी कैसे चलती है, ऐसे चलती है ना, घड़ी की दिशा में जो है यहाँ पर इस तरीके से चलेगा, ये क्लॉकवाइज इंपॉर्टेंट है ना। तो D I K W model है, इसमें है क्या, चार शब्द लिखे हैं आपके लिए ना। पहला शब्द कौन सा है, तो पहला शब्द आपका है डेटा है, सेकंड नंबर पे आपका इन्फॉर्मेशन है, थर्ड थर्ड नंबर पे नॉलेज है आपका, और देन उसके बाद विजडम है। तो अगर इस तरीके से माने तो सबसे पहली पहला टर्म ही हमारे पास क्या है, डेटा। चारों की पहले इंडिविजुअल डेफिनेशन समझ लेते हैं और फिर नॉलेज मैनेजमेंट ऑटोमेटिकली आपके सामने आ जाएगा, नॉलेज के टाइप्स आ जाएंगे, उसका मैनेजमेंट आपको समझ जाएगा, ठीक है ना। कैसे करना है मैं आपको बताऊँ। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट इट्स डेटा. डेटा की बात करते हैं, इसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, डाटा कहते हैं। डाटा सिंपली डाटा को जब समझना होगा तो डाटा किसे कहेंगे, डाटा की छोटी सी डेफिनेशन मैं आपको देना चाहूँगा। डाटा मतलब it is just a collection of different type of in figures है, फैक्ट्स है, नंबर्स है, लिस्ट है, आर्टिकल्स है, किसी भी तरह की, मतलब किसी प्रकार की अगर आपके पास कोई भी कलेक्टेड चीज़ें हैं तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, डेटा कहेंगे। Data can be figures, numbers, alphabets, कुछ भी हो सकता है। तो डेटा क्या है, तो डेटा सिंपली इसको हिंदी में हम लोग आंकड़े कहते हैं। क्या हो जाएगा, नंबर्स हो जाएंगे, फिगर्स हो जाएंगे, फैक्ट्स हो जाएंगे, लिस्ट हो जाएंगे, एटसेट्रा। ये सब क्या कहलाएंगे? डेटा। यानी कि डेटा <coughs> कोई सा भी, जैसे मैंने एग्जांपल देता हूँ आपको, तो आपको एग्जाम्पल, अगर आपकी क्लास है, आपकी क्लास के अंदर जितने भी स्टूडेंट अभी फिलहाल पढ़ रहे हैं, या आपकी एक, जैसे मैं ऑफलाइन की बात करूँगा, क्लास के अंदर सारे बच्चे एक क्लासरूम के अंदर बैठे होते हैं, तो अगर उनके बारे में अगर कोई जानकारी हम लोग जुटाते हैं तो that is known as the data. अगर वो हमने लिख ली है ना, तो मैंने क्या कर दूँगा, नंबर से, फिगर्स एंड फैक्ट्स है, वो सब क्या कहलाएंगे? डेटा कहलाएंगे। Now whenever data is, ये डेटा हमारे पास बन गया। अभी डेटा को हम लोग इसको क्या करेंगे, हम लोग इसको करेंगे प्रोसेस। अब प्रोसेस का मतलब क्या होता है? प्रोसेस के कई सारे मीनिंग होते हैं। प्रोसेस में एक सिंपल सा मीनिंग बता रहा हूँ, जैसे मैंने आपसे करा है, क्या कर दिया मैंने, मैंने कर दिया अरेंजमेंट, है ना। मैंने सारे का सारा जितना भी डेटा मेरे पास था, तो मैंने जितने भी लोगों के नाम है, तो मैंने क्या बना दिया है, मैंने डेटा की बात कर रहा हूँ, तो डेटा में के अंदर मैंने क्या कर दिया, सबसे पहले क्या कर दिया, एक लिस्ट बना ली, है ना। लिस्ट बना ली, लिस्ट में जो पहले है उसका नाम मैंने पहले लिख दिया, जो बाद में है मैंने उसका नाम बाद में लिख दिया। लेकिन फाइनली जब मेरे पास लिस्ट बन गई, मुझे लग गया कि हाँ ठीक है, क्लास में टोटल फिफ्टी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो पचास बच्चों की मैंने सारी डिटेल्स मैंने लिख दी, उनके उनके नाम है, है ना, उनकी एज है, मैंने उनका डेट ऑफ बर्थ ले लिया, ठीक है, मैंने उनका जेंडर डाल दिया, मैंने उनका आधार नंबर ले लिया, है ना, मैंने उनका मोबाइल नंबर ले लिया, लाइक what ever, ये सब सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मैंने ऐसे कलेक्ट कर लिया। तो सब कुछ ले लिया मैंने। लेने के बाद अगर मान लीजिए इस लिस्ट को मैंने क्या कर दिया, जो पहले आया मैंने उसका नाम पहले लिख दिया, बाद में बाद में, लेकिन फाइनली मैंने क्या कर दिया, इस लिस्ट को अरेंज कर दिया किस फॉर्मेट में, ए टू जेड, यानी कर दिया सॉर्ट, सॉर्ट कर दिया। अब ये जो सॉर्टेड लिस्ट है, तो दिस लिस्ट, ये जो सॉर्टेड लिस्ट बनी, this is known as what, it is known as the information. क्या कहलाएगा ये, ये आपका इन्फॉर्मेशन कहलाएगा। तो इन्फॉर्मेशन क्या है, तो इन्फॉर्मेशन के बारे में अगर जब भी कहा जाए information is what, it is simply processed data. ये क्या है आपका, information is what, it is process data. तो इन्फॉर्मेशन क्या है, तो डेटा, डेटा से क्या बनेगा, डेटा से बनेगी इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो सिंपली अगर आपसे पूछा इन्फॉर्मेशन क्या है, तो information it is what, simply यहाँ कह सकते हैं हमको प्रोसेस्ड। क्या कहलाएगा आपका, एक प्रोसेस्ड डेटा को हम लोग क्या करें, इन्फॉर्मेशन के। तो ये हो गया आपका। अब इन्फॉर्मेशन के बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट स्टेप यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन बन गई हमारे पास। इन्फॉर्मेशन ये कि अब मान लीजिए क्लास के अंदर मैंने आपसे ये पूछा कि भाई कितने स्टूडेंट्स हैं, तो आप कहते हैं फिफ्टी, लास्ट देख लेंगे आप, उसमें बताएंगे मेल कितने हैं, फीमेल कितने हैं, ऐसे कई तरह। तो इस प्रोसेस डेटा से हमें क्या है, कई प्रकार के हमारे आंसर्स मिलेंगे, हमारे जो क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस के आंसर मिलेंगे हमको, ठीक है, क्योंकि डेटा से नहीं मिल रहा था। डेटा को जब हमने प्रोसेस कर दिया, whenever the data become the meaningful, जब इंफॉर्मेशन बन जाती है, यानी कि डेटा जब प्रोसेस होता है, it becomes the meaningful. तो आपके सामने लिस्ट बन गई। तो अगर क्लास में सारे बच्चे थे और मैं आपसे पूछूंगा बताओ इसमें से कितने मेल है, तो you have to count कि कितने मेल है, कितने फीमेल है, लाइक या किनके साइंस वाले कौन से हैं, आर्ट्स कौन से। तो ऐसे हमें वहाँ पर हर वक्त क्या करना पड़ेगा, हमें वहाँ पर कैलकुलेशन करनी पड़ेगी।
Is it clear? तो वहाँ पर हमें कैलकुलेट, लेकिन यहाँ पर हमने सबको एक साथ एक शीट में लिख दिया और उसके बाद हमने जैसे जैसे हमने टोटल निकाली कि हाँ कितने बॉयज़ हैं, गर्ल्स कितनी लाइक है ना, तो वो दैट इज़ नो इन्फॉर्मेशन। तो ये हमारे ऐसे कई सारे ऐसे सवाल होंगे, उन सवालों के उत्तर जो है हमें यहाँ पर इन्फॉर्मेशन के जरिए मिलना शुरू हो जाएंगे। और देन उसके बाद ये जो इन्फॉर्मेशन बनी है, इस इन्फॉर्मेशन को अगर if you want to use, यानी कि जो क्वेश्चन आंसर है, इस क्वेश्चन आंसर को हम लोग we can use, we can use this information, we can use this information. तो ये अब जब हम इन्फॉर्मेशन को यूज़ कर रहे हैं तो फाइनली ये इन्फॉर्मेशन जब यूज़ करते हैं तो ये क्या बनेगा, इट बिकम्स द, क्या बनेगा, ये बनेगा आपका knowledge. Whenever you, you use the information so it becomes the knowledge, यानी कि ये इन्फॉर्मेशन है, इन्फॉर्मेशन को अब हम क्या शुरू कर रहे हैं, सो यहाँ पर क्या बना नॉलेज। तो व्हेनेवर जब हम क्या करेंगे, जब हम इन्फॉर्मेशन क्या करेंगे, तो that is known as use, use of information is known as the knowledge. क्या कहलाएगा, इन्फॉर्मेशन को यूज़ करना, ये आपका नॉलेज कहलाएगा। तो ये अल्टीमेटली देखिए चारों में डिफरेंस बता रहा हूँ, देन उसके बाद मैं Knowledge Management का पूछ रहा। तो फाइनली आप कहाँ पहुँचे, आपके पास था डेटा, आपने डेटा को किया process, process it becomes the information, then information is useful for us, यानी कि that is process data, and then finally we use that information on the basis of the knowledge, यानी कि हम उस इन्फॉर्मेशन को हम अपने जीवन में, यानी कि हम लोग डिसीजन मेकिंग कर रहे हैं अल्टीमेटली, यानी कि इन्फॉर्मेशन के जरिए आप क्या कर रहे हैं, यू आर मेकिंग है, आप किसी प्रकार की आप क्या कर रहे हैं डिसीजन, आप डिसीजन मेकिंग कर रहे हैं, यानी कि डिसीजन मेकिंग करने का मतलब क्या होता है, आप निर्णय, क्या कहलाता है ये, आप निर्णय ले रहे हैं। तो आप निर्णय ले रहे हैं, so that is known as the knowledge, क्योंकि आप अल्टीमेटली आप नॉलेज है अगर आपके ना, आप नॉलेजेबल पर्सन है तभी तो आप डिसीजंस ले पाएंगे। और डिसीजंस कहाँ से आएंगे आपके पास, जब एग्जैक्ट आपके पास फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन होगी, आपके पास फैक्ट के बेसिस पे इन्फॉर्मेशन होगी तभी काम करेगा। और फैक्ट्स कहाँ से आएंगे, अगर आपके पास डेटा है। तो अल्टीमेटली डेटा, इन्फॉर्मेशन और नॉलेज ये तीनों आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्टेड, लेकिन हायरार्की इसी तरीके से चलेगा। And finally the last time इसको भी हम एक्सप्लेन कर लेते हैं साथ में, हालांकि इसके ऊपर कोई क्वेश्चन तो नहीं आता, लेकिन व्हाट कि whenever knowledge, when whenever we grab the knowledge, whenever we digest the knowledge, whenever we get the full of the knowledge, यानी कि हमारे पास जितना भी नॉलेज आता है तो what becomes the which become the that is the wisdom, यानी कि हमारे पास क्या बनेगा, विजडम का मतलब क्या होता है, तो विजडम का मतलब आपको हिंदी में लिख देता हूँ मैं, आपको समझ में आ जाएगा, बुद्धि, यानी किसका डेवलपमेंट हो रहा है, it's development of the mind, यानी कि जितना जितना नॉलेज आपके पास बढ़ता जाएगा उसकी फाइनल स्टेज क्या है, दैट इज विजडम, यानी कि हम लोग डेटा से चले और कहाँ तक पहुंचे, विजडम तक पहुंचे। तो दिस इज वेरी सिंपल। तो अल्टीमेटली देखिए मेरा कहने का मतलब यहाँ पर आपको क्या है, यानी कि जो हमारा टॉपिक है आज का, उस टॉपिक की बात करते हैं। टॉपिक सीधी सी बात है, it is K N O W L E D G, knowledge management.
तो ये तो मैंने आपको एक डेफिनेशन बता दी नॉलेज मैनेजमेंट की कि जो वास्तविक तौर पे जो कहीं बहुत सारी जगह लिखी हुई है और डेटा इन्फॉर्मेशन से बन के आते हैं। अब बहुत साधारण सी परिभाषा मैं आपको बता रहा हूँ एक आम व्यक्ति के लिए। तो नॉलेज क्या है? तो नॉलेज देखिए यहाँ पर बताऊँ, नॉलेज किससे बना, तो K N O W N, known, known है ना। तो यहाँ पर क्या लिखा, ज्ञान। नॉलेज का मतलब क्या होता है, यहाँ पर हिंदी में कहते हैं इसको कहते हैं ज्ञान कहते हैं, और जबकि नॉन का मतलब क्या होता है, नॉन का मतलब होता है ज्ञात। Is it clear? कहते हैं ना I know I don't know, यानी कि मुझे पता है मुझे नहीं पता है। तो मुझे पता है मतलब दैट मीन्स I know, तो whatever I know that is known as the knowledge, यानी कि जो ज्ञात है वही ज्ञान है। ये डेफिनेशन शायद थोड़ी सी सरल होगी आपके लिए, ये आपको याद रहेगा कि जो ज्ञात है वही क्या है हमारा, बट ऑब्वियस सी बात है वो ज्ञान है। तो हम लोग वही चीज़ जानते हैं जो कि हमने, हमें पता है, है ना। तो जो हमें पता है वही हमारा नॉलेज है, जो नहीं जानते वो नॉलेज है। जैसे कि मुझे जो चीज़ें पता है तो वो मेरा नॉलेज है, आपको जो चीज़ पता है वो आपका नॉलेज है। तो there is a different type of knowledge, यानी कि इस नॉलेज को हम लोग यहाँ से क्लासीफाई कर सकते हैं और हम लोग यहाँ से इस नॉलेज को दो टुकड़ों में बांटेंगे। कैसे बांटेंगे? तो यहाँ पर नॉलेज के, तो एक तो जो ज्ञात है आप जो जानते हैं, ठीक है, और जो आप नहीं जानते हैं, ठीक है। तो जो आपको ज्ञात है वो आपका खुद का नॉलेज है, यानी कि ये नॉलेज कैसे कहलाएगा आपकी, ये आपका सेल्फ कहलाएगा। तो जो आपको पता है, बहुत सारी बातें ना, जैसे मुझे पता है वो आपको शायद पता है नहीं पता है ना, तो लेकिन मुझे पता है, तो that is my self knowledge. इसको बोलते हैं टैसिट। ये क्या कहलाएगा? This is known as T A C I T. क्या कहलाएगा ये? टैसिट नॉलेज कहलाएगा। And it's very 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 important. ये शब्द आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये परिभाषा याद कर लीजिएगा। मैं अभी तो फिलहाल आपको बहुत सिंपल तरीके से बता रहा हूँ। जो आपको ज्ञात है, जिसे आप जानते हैं, जो आपके अंतर्मन के अंदर है, जिसे आप शायद एक्सप्रेस नहीं कर सकते या जिसे आप इतना इजीली सरल तरीके से आप दूसरे को नहीं दे सकते, तो that is known as tacit knowledge. ये किसी प्रकार का आपका कोई हुनर हो सकता है, कोई आपका एक्सपीरियंस हो सकता है, कोई आपकी स्किल हो सकती है, लाइक वॉट एवर, तो that is known as the tacit, tacit. लेकिन बाकी जो मुक्त रूप से समाज में अवेलेबल है, पब्लिकली अवेलेबल है, तो दैट इज द अनदर, वो दूसरा नॉलेज कहलाएगा, and that is known as explicit. क्या कहलाएगा आपका? ये एक्सप्लिसिट नॉलेज कहलाएगा, यानी कि ये नॉलेज वो कहलाएगा जो कि इसको व्यक्त किया जा सकता है या यो व्यक्त है, ठीक है। टैसिट नॉलेज वो है जो आपका निजी नॉलेज है, यानी कि अंतर्मन का है, जो मौन है, इसको क्या कहते हैं? मौन ज्ञान कहते हैं इसको। देखिए हिंदी में इसको क्या बोलेंगे? इसको मौन ज्ञान कहेंगे, ठीक है, और इसको क्या बोलेंगे? व्यक्त ज्ञान। दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं अभी इसके बारे में आपको एक्सप्लेन करूंगा और आगे की आगे की इस इस यूनिट की पूरी कहानी इन दोनों के बीच में ही चलेगी। इन दोनों के बीच में ही आपको सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप टैसिट से एक्सप्लिसिट, एक्सप्लिसिट टैसिट, हम लोग यहीं पर घूमते रहेंगे और बहुत सारी चीज़ें। अल्टीमेटली मेरा कहने का मतलब है, एक बार फिर से आप देखिए यहाँ पर ज्ञान की बात करूँगा, यानी नॉलेज की, तो नॉलेज जो है आपका ये दो प्रकार का है। आपको यहाँ पर बहुत सिंपल सिंपल तरीके से आप एक आएगा टैसिट, टैसिट नॉलेज है, ठीक है, और दूसरा क्या है आपका, it is explicit. Tacit और एक्सप्लिसिट के अंदर क्या फ़र्क है मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए टैसिट जो है आपका, ये आपका मौन है, ठीक है ना, मौन ज्ञान, इसको लिख देते हैं अपन ऐसे, याद रहेगा, ठीक है। मौन, मौन इसलिए कह रहा हूँ कि आपके मन में है इसलिए, ठीक है ना। और एक्सप्लिसिट इसकी क्या बोलेंगे, व्यक्त, या इसको और इसको शब्द काम आता है इसके लिए, स्पष्ट, ठीक है, स्पष्ट ज्ञान, व्यक्त या स्पष्ट यानी क्लियर, ठीक है, स्पष्ट जो साफ साफ दिखाई दे, दिखता है, वो एक्सप्लिसिट आपका, ये आपका टैसिट नॉलेज है। तो ये नॉलेज दो ही प्रकार का, ये आपका, इसको और भी कह सकते हैं, ये it can be personal, personal मतलब व्यक्तिगत होगा, ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका पब्लिक, ठीक है। और ये देखा जाए तो ये आपका जितना आपको मन में है ना, इट इज़ एब्स्ट्रैक्ट, यानी कि आप मन में है आपकी सारी चीज़ें ना, आप एक्चुअली आपको it can't be easily express, it can't be easily shared, लेकिन ये तो शेयर हो सकता है, ये इजीली शेयर करते हैं, हम करते हैं। तो अल्टीमेटली देखिए यहाँ पर आपको बहुत, इन दोनों के बीच में कई सारी चीज़ें, मैं जब तक ये डेफिनेशन यहाँ पर दोनों के बीच में डेफिनेशन या इन दोनों के बीच का अंतर अगर आपको क्लियर नहीं होगा तो हम लोग आगे नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और यहीं से, क्योंकि नॉलेज मैनेजमेंट के अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी देखिए मैंने आपको सिलेबस बताया था, सिलेबस के अंदर भी मैंने आपको देखिए यहाँ पर यही चीज़ इंपॉर्टेंट है कि नॉलेज, सबसे पहले तो नॉलेज है आपका, ठीक है, नॉलेज की टाइप्स की बात करें, लेकिन यहाँ पर आपको मिल रहा है this is what it is. मैं अभी यहाँ पर हूँ, दिख रहा है आपको, मैं किसकी बात कर रहा हूँ, मैं आपको टैसिट नॉलेज की बात कर रहा हूँ। Tacit knowledge it's an important है ना। अभी डिफरेंस आ गया, मैंने आपको ये बता दिया आपको difference between data, information and the knowledge है ना। डेटा, इन्फॉर्मेशन, नॉलेज का डिफरेंस मैंने आपको बता दिया, लेकिन उसके बाद ही मैं यहाँ पर हूँ, ठीक है। So that is the tacit knowledge, और टैसिट नॉलेज के बारे में आपको यहाँ पर जानकारी होना जरूरी है, मैं उसी को यहाँ पर आपके लिए एक्सप्लेन करूँ। सो दिस इज सिंपली दो चीज़ें हो गई आपकी, ऐसा ज्ञान जो आपके अंतर मन का ज्ञान है जिसे आप जानते हैं, जो आपने समय के साथ सीखा है, यानी कि ये आपके, ये क्या चीज़ है, ये आपके, इसको कह सकते हैं आइडियाज़, ठीक है, ये आपके जितने भी आइडियाज़ हैं, ठीक है, ये आपका किसी प्रकार का एक्सपीरियंस, ठीक है, ये आप जानते हैं, आपके आइडियाज़ हैं, आपके एक्सपीरियंस हैं, आपके स्किल्स हैं, ठीक है। मैं ये एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूँ ताकि आप टैसिट नॉलेज को जो है आप समझ सकें, ठीक है। आपके दिमाग में या बुद्धि में आपके जो भी आता है, आपके जैसे जो करते हैं ना आप आईपीआर करते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी करते हैं, आईपीआर इसी की देन है। आपके मन में आइडियाज़ है ना, आपने कोई जितने भी आपके आइडियाज़ है वो आपके क्या है, आपका टैसिट नॉलेज है, ठीक है। एक्सपीरियंस है अगर आपको किसी प्रकार का तो वो आपका टैसिट नॉलेज है, स्किल्स है आपका। तो आप सबसे बड़ी बात क्या समस्या क्या है, नॉट इजीली।
कोडेड और ट्रांसफ़र। सबसे बड़ी समस्या क्या है कि आप बहुत इजीली इसको या तो कोड नहीं कर सकते हो या ट्रांसफ़र। कोडिंग का मतलब क्या होता है मैं आपको बता रहा हूँ ना। कोडिंग का मतलब क्या होता है, सिंपली एक शब्द ये बार बार आपके बीच में आएगा भी और इसकी आपको आवश्यकता भी पड़ेगी। तो क्या डिफरेंस है मैं आपको बता दूँ। तो कोडिंग का मतलब ये है कि मैं हम दोनों के बीच में बात कर रहे हैं, टैसिट टू एक्सप्लिसिट और एक्सप्लिसिट टू टैसिट। यहाँ पर क्या लगेगा, this is this process is known as क्या, इस प्रोसेस को हमेशा क्या बोलेंगे हम लोग, ये कहलाएगा कोडिंग एंड डिकोडिंग। याद रहेगा आपको? कोडिंग और डिकोडिंग का मतलब है टैसिट टू एक्सप्लिसिट जाना और एक्सप्लिसिट आना, ये आपका कोडिंग और डिकोडिंग रहता है। इसको हम लोग इजीली कोड नहीं कर सकते, लेकिन इसको हम कोड कर सकते हैं, आप समझ गए। तो दोनों के बीच में आप कोडिंग डिकोडिंग वाले शब्दावली भी मैं आपको लेकर चलूंगा, जहां से आपको ये बात आपको समझ में आएगी। तो यहाँ पर देखें आप, लिखा हुआ यहाँ पर सो नॉलेज, एक और शब्द यहाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ जिसकी बात कर रहा हूँ कि अभी तो हम सिलेबस वाले यहाँ पर क्या रहेगा, नॉलेज कोडिफिकेशन। अगला अगले शब्द वाली क्या आपकी, अगली शब्दावली आपको दिख रही है यहाँ पर, इट इज़ नॉलेज कोडिफिकेशन. ठीक है, तो नॉलेज कोडिफिकेशन के अंदर आपको यही सीखने को मिलेगा कि हम नॉलेज को आपस में एक दूसरे के साथ क्या करेंगे, हम एक्सचेंज करेंगे, इसका फॉर्मेट चेंज करेंगे। तो that is known as coding decoding. ये जो एक्सप्लिसिट नॉलेज है ये तो पब्लिकली अवेलेबल है, है ना। ये कहाँ कहाँ पर किस तरीके से अवेलेबल है मैं इसकी बात करूँ आपसे, तो ये तो कहाँ पर अवेलेबल है, अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो आपने जितना भी आप बुक्स में देखते हैं, है ना, आप या आप पीरियोडिकल्स में देखते हैं, या आप इंटरनेट के ऊपर, ठीक है, या आप कहाँ देखते हैं, लाइब्रेरी में देखते हैं। ये सारा ज्ञान कौन सा है, ये तो एक्सप्लिसिट है, जिसको इजीली स्पष्ट ज्ञान है और व्यक्त किया गया है, पब्लिकली अवेलेबल है, so this is known as explicit. तो यहाँ पर दोनों ही चीज़ें हैं। अब इन दोनों के बीच में क्या होता है कि जब हम इन दोनों को कोडिंग डिकोडिंग करते हैं या किसी प्रकार का कोई कन्वर्जन करते हैं, चेंजेस करते हैं, तो वहाँ पर हमें क्या है कि चार अलग अलग प्रकार की चीज़ें देखने को मिलती है। मैं एक बहुत सिंपल सा आपको तरीका दिखा रहा हूँ, उस तरीके से हम समझेंगे। तो एक और हम लोग डायग्राम बनाते हैं यहाँ पर और उससे इस बात को समझेंगे, और वो डायग्राम क्या है तो उसी से आपको ये बात समझ में आएगी। ठीक है, सिंपली यहाँ पर एक बार फिर से मैं ऐसे ही डायग्राम बनाऊँगा आपके सामने। ठीक है, यहाँ पर चार चीज़ें इसको हम यहाँ पर डिवाइड करते हैं। ठीक है, देखिए शब्द लिख रहा हूँ पहला, इसको याद कर लीजिएगा, ये ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता रहा हूँ और इसके एग्जाम में इसके क्वेश्चन आने की पूरी संभावना है। ठीक है, कई बार समझ में भी नहीं आता। सोशलाइजेशन, ठीक है, एक्सटर्नलाइजेशन, इंटर इंटरनलाइजेशन, ठीक है, और यहाँ पे क्या आएगा, कंपैरिजन, चार चीज़ आ जाएगी आपको, ठीक है। नाउ देखिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर टी, ये टी लिख रहा हूँ यहाँ पर, मैं यहाँ पर भी लिख रहा हूँ टी, ठीक है, यहाँ पर भी लिख रहा हूँ मैं आपको टी, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ ई, यहाँ पर ई है, ठीक है, तो यहाँ पर भी ई है आपका, एक दो तीन, और यहाँ पर भी मैंने ई लिखा, मैंने यहाँ पर लिखा टी, ठीक है। ये मॉडल आप ऐसा बना सकते हैं ना, आप यहाँ पर देखें ध्यान से, ठीक है। ओके, सो टी, टी का मतलब यहाँ पर ऐसे ऐसे करेंगे आप, टी से या मॉडल बनाएंगे। अब है क्या ये टी का मतलब क्या है, सिंपली टी का मतलब टैसिट है, ठीक है, और ई का मतलब क्या है, ठीक है। तो सोशलाइजेशन, एक्सटर्नलाइजेशन, then internalization और कंपैरिजन, कंपैरिजन नहीं सॉरी, यहाँ पर आएगा कॉम्बिनेशन, सॉरी है ना, C O M B I N A T, दोनों का मिला है कॉम्बिनेशन, ठीक है। तो चार शब्द, अब इसको समझेंगे मैं आपको, देखिए बहुत ही, क्योंकि यहाँ पर सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेनेशन के साथ कर रहा हूँ। ये पर्टिकुलरली एक मॉडल है, ये क्या है आपका, it's model, it's model for क्या कहलाएगा, मॉडल फॉर कोडिंग, ठीक है। एक नॉलेज को हम लोग ऐसे चलेंगे ना, तो मैं टी टैसिट से चल रहा हूँ, टैसिट से टैसिट है आपका, फिर then tacit से क्या आएगा, एक्सप्लिसिट आएगा, एक्सप्लिसिट टू एक्सप्लिसिट है, देन फाइनली एक्सप्लिसिट टू क्या आएगा, टैसिट आएगा। ये बहुत ही ज़्यादा, एक बार फिर से स्क्रीन के ऊपर आप देख लें, साफ साफ तौर पे आपको यहाँ पर दिखाई देगा, ठीक है। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ आपको बता रहा हूँ, इसमें सिलेबस में कहाँ इसका जिक्र है मैं आपको वो भी बताऊँगा आपको, और देन उसके बाद जो है आपको ये सारी चीज़ें याद करनी पड़ेगी, ठीक है, क्लियर। चलिए <clears throat> देखिए मैंने आपसे दो बातें कही अभी आपसे, नॉलेज की बात कही, यहाँ पर ये आपको बात क्लियर हो गई, दो तरह का नॉलेज है। फिलहाल नॉलेज क्या है ये हमने बात कर ली, लेकिन मैं अभी आपको टैसिट और एक्सप्लिसिट के बीच में डिफरेंस बता रहा हूँ। बहुत सरल तरीके से इसको समझते हैं कि हम जितने भी मनुष्य, जितने भी व्यक्ति, सभी के मन में, अंतर्मन में सभी के पास कुछ ना कुछ ज्ञान है। हम किसी न किसी प्रकार की जानकारी हम लोग रखते हैं, वो हमें अपने जीवन में जब से हमने जन्म लिया, हमारे आसपास ब्रह्मांड संसार में जितनी चीज़ें हमने देखी है उनसे हमें बहुत सारी चीज़ें प्राप्त हुई, वही हमारा टैसिट नॉलेज है। और हर व्यक्ति का टैसिट नॉलेज अलग अलग है, किन्हीं भी दो व्यक्ति के टैसिट नॉलेज की तुलना आप नहीं कर सकते, उनका कंपैरिजन आप कर ही नहीं सकते हो, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि आपके पास टैसिट नॉलेज को मापने का कोई यंत्र नहीं है। It is non measurable.
एग्जाम में ऐसा कोई सा भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है जिसमें टैसिट नॉलेज और एक्सप्लिसिट नॉलेज के डिफरेंस की बात। तो अल्टीमेटली आप ये मान के चले कि जो आपके अंतर मन में है मौन, जो आपको, जो भी आपको पता है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ आपको बहुत अच्छा पता है या बहुत कम पता है, यानी कि जो भी आप जानते हैं, क्योंकि हर व्यक्ति का एक व्यक्तित्व है, ठीक है, और वो व्यक्तित्व क्या है, वो उसके अंदर जितना भी नॉलेज है वो उसका व्यक्तित्व। अल्टीमेटली जो जो चीज़ें आपके अंदर हैं वो आपका अंतर्मन है, ज्ञान है आपका, है ना, आप जानते हैं, वही आपका नॉलेज है और वही आपका टैसिट नॉलेज है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई है, ठीक है। अब किसी का ज़्यादा हो सकता है, किसी का कम हो सकता है, किसी का किसी क्षेत्र में हो सकता है, किसी का किसी क्षेत्र में होगा, किसी में होगा नहीं होगा, लाइक वट एवर, हम किसी का कोई कंपेरिजन नहीं कर रहे हैं। ये परिभाषा अगर आपको समझ में आती है तो मैं आगे यहाँ से बढ़ सकता हूँ कि टैसिट नॉलेज यानी कि जो आप जानते हैं, ठीक है। दूसरी बात यानी कि एक्सप्लिसिट नॉलेज, एक्सप्लिसिट नॉलेज ये है कि जो बाहर अवेलेबल है, यानी मन के बाहर आसपास जो कि आपके संसार में उपलब्ध है, किताबों में है, बुक्स में है, लाइब्रेरीज के अंदर है आपका, या किसी के पास है, तो अल्टीमेटली वो आपके लिए एक्सप्लिसिट नॉलेज है, वो बाहर का ज्ञान है, ठीक है। तो जब आपको जैसे जो भी आपको आता है, जैसे मैं स्किल्स हूँ, मैं मैं एक्सपीरियंस जो स्किल, जैसे मुझे मान लीजिए मुझे मुझे कार चलाना आता है, मुझे बाइक चलाना आता है, मुझे एरोप्लेन चलाना आता है, तो ये एरोप्लेन चलाना आता है, ये मेरा टैसिट नॉलेज है। अगर मैं आपको सिखाऊंगा, या मुझे कोई खाना बनाना आता है, मुझे कोई वाद्य यंत्र बजाना आता है, मुझे कोई गाना गाना आता है, लाइक that है ना, तो वो मेरा टैसिट नॉलेज है। आप समझ गए, आप स्किल्स बेसिस। अगर ये किसी और को सिखाऊंगा, कोई कहेगा यार मुझे ना आपको खाना बनाना था, आप मुझे सिखा दीजिए, तो मैं अल्टीमेटली it takes time, मुझे थोड़ा सा उसको समय लगेगा। या मुझे बाइक चलानी आती है तो मैं उसको बाइक चलाना मैं धीरे धीरे तरीके से उसको सिखा पाऊंगा, लेकिन एग्जैक्टली इतना ईजी नहीं है, इतना सरल नहीं कि हाँ ये मैंने जो है मैं नॉलेज ट्रांसफर कर लूँगा। अल्टीमेटली जब टैसिट यानी कि एक व्यक्ति, यानी कि यहाँ आप इसको समझेंगे बहुत इंपॉर्टेंट है, और इंपॉर्टेंट क्या है कि ये टैसिट की बात करो, और मैं टैसिट का मतलब ये है कि जो टैसिट नॉलेज है आपका है, जब आप टैसिट नॉलेज को यानी कि एक व्यक्ति अपने टैसिट नॉलेज को किसी दूसरे के साथ शेयर करता है, यानी कि आप क्या करो, मैं उसको इसको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, तो ये प्रक्रिया क्या कहलाती है, ये प्रक्रिया कहलाती है सोशलाइजेशन। क्या कहलाएगा ये आपको? सामाजिकरण कहलाएगा, यानी कि आप सोश आप जो कर रहे हैं वो सोशल चीज़ें कर रहे हैं आप, यानी कि ये सोशलाइजेशन की डेफिनेशन है। It means a conversion of या कोडिंग ऑफ या transfer of the tacit knowledge to the tacit, यानी कि एक व्यक्ति अगर दूसरे व्यक्ति को कोई बता रहा है तो वो क्या कहलाएगा, वो आपको क्या कहलाएगा, सोशलाइजेशन कहलाएगा। Is it clear? तो यहाँ बहुत सिंपल सी डेफिनेशन, मैं टैसिट टू टैसिट की डेफिनेशन बता रहा हूँ आपको कि जो आप जानते हैं आपके मन में, यानी कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को खाना बनाना सिखा रहा है, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को आ, कार चलाना सिखा रहा है, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को गाना गाना सिखा रहा है, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को वाद्य यंत्र बजाना सिखा रहा है। मैंने ये these are the example, इतने सारे एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं आपको। ये सब क्या कहलाएगा, सोशलाइजेशन कहलाएगा। This is known as the socialization. Socialization की डेफिनेशन है। अगर आपसे पूछ लेंगे एग्जाम में आ सकता है आपका कि सोशलाइजेशन मीन्स what, तो it is from transfer of या tacit to tacit is known as the socialization. Clear आपको? दूसरी बात करते हैं ना, देन उसके बाद टैसिट जो आपको पता है, ठीक है, और अब आपका आप उसको क्या कर रहे हो, आप उसको कर रहे हो एक्सप्लिसिट, ठीक है। तो आप एक्सप्लिसिट कर रहे हो यानी कि उसको बाहर निकाल रहे हो आप। तो जैसे मुझे बहुत सारा, सपोज मान लीजिए मैं लाइब्रेरी साइंस के बारे में बहुत सारी चीज़ें जानता हूँ, और मैं जब बहुत सारी चीज़ें जानता हूँ तो मुझे मैं कोशिश ये करता हूँ कि उन चीज़ों को या जो मेरे मन में जो विचार है उन चीज़ों को मैं किताब के रूप में लिख दूँ, पुस्तक के रूप में।
Is it okay? तो यहाँ पर तो हो गया, यहाँ पर तो मैंने एग्जाम्पल दे दिया, मैंने जैसे एग्जाम्पल लिखे, ठीक है ना, तो मैंने क्या किया, बाइक राइडिंग, यानी कि बाइक चलाना सिखा रहा हूँ मैं, तो सोशलाइजेशन ना। लेकिन यहाँ पर अगर मैं क्या लिख दूँ, मैं यहाँ पर एक किताब लिख दूँ, बुक पब्लिश कर दूँ, समझे आप? तो मेरे मन में जो विचार है तो मैं क्या कर रहा हूँ, उसको बाहर निकाल रहा हूँ, तो क्या होता है, एक्सटर्नलाइजेशन हो गया ना। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं अपने टैसिट नॉलेज को किसमें कन्वर्ट कर रहा हूँ, एक्सप्लिसिट में कर रहा हूँ, ताकि एक्सप्लिसिट नॉलेज क्या मतलब, एक्सप्लिसिट नॉलेज का मतलब अभी मैंने आपको बताया, एक्सप्लिसिट नॉलेज मतलब क्या हो गया, बुक्स हो गया, पीरियोडिकल्स हो गया, देन आपका इंटरनेट हो गया, लाइब्रेरी हो गया, तो ये सब चीज़ें। तो मैं अपने नॉलेज को कन्वर्ट कर रहा हूँ, दिख रहा है आपको? तो I am converting my knowledge. तो मेरा मेरा जो टैसिट नॉलेज है मैं इसमें कर रहा हूँ, एक्सप्लिसिट नॉलेज में कर रहा हूँ। तो ये आपके क्या लगेगा, जैसे मैंने बुक पब्लिश कर दी, तो ये अल्टीमेटली क्या कहलाएगा आपका, this is known as the externalization कहलाएगा। क्लियर? तो यहाँ पर ये डेफिनेशन भी आपको समझ आनी चाहिए। देन इसके बाद देखिए तीसरी स्टेज आ गई हम लोग। तीसरी स्टेज क्या है, जहाँ पर एक्सप्लिसिट यानी कि जो बाहर है, और बाहर की चीज़ें बाहर ही, मतलब एक्सप्लिसिट टू एक्सप्लिसिट। तो एक्सप्लिसिट टू एक्सप्लिसिट क्या है, ये एक प्रकार का क्या है, ये आपका कॉम्बिनेशन है। कॉम्बिनेशन क्या है आपका, तो जैसे मान लीजिए मैं क्लास में हूँ, मुझे क्लास में किसी बच्चे ने मुझसे कुछ सवाल पूछा है ना, जो शायद मुझे नहीं आता था, या मैंने उसको कह दिया कि भाई ऐसा है कि ये तो सिलेबस या सब्जेक्ट के के अकॉर्डिंग सवाल नहीं है ना, मैं लाइब्रेरी साइंस पढ़ा रहा हूँ, किसी बच्चे ने मुझसे कोई इकोनॉमिक्स का सवाल पूछ लिया कुछ और लाइक दैट है ना, तो मैं कोशिश क्या करता हूँ, तो मैं उसको मना नहीं करता हूँ, बीइंग ए टीचर मैं तो उसको मना नहीं करूँगा, मैं उससे कहूँगा बेटा कोई बात नहीं, आपने सवाल है मुझे आप लिख कर दीजिए, आप मुझे बता दीजिए, आप मैसेज कर दीजिए, मैं आपको समय मिलेगा तो मैं उसको उत्तर ढूंढ कर आपको दे दूँगा। सवाल कहाँ से आया? बाहर से आया। अब मैंने क्या किया, इसका नॉलेज तो मुझे था ही नहीं, तो मेरा जब मेरा अंदर मन में नॉलेज ही नहीं था, मुझे ज्ञान नहीं था इसका, तो टैसिट की बात तो खत्म हो गई है ना। अब बात किसकी है, उसने मुझसे सवाल पूछा और मैं गया इंटरनेट पे, मैंने गूगल पे ढूंढा, लाइब्रेरी में गया, कहीं से भी ढूंढा और ढूंढ के लाकर उसको उत्तर दे दिया। तो ये क्या कहलाएगा आपका, this is known as the combination. ये कॉम्बिनेशन क्या है कि एक्सप्लिसिट टू एक्सप्लिसिट कॉम्बिनेशन है, यानी कि सारी चीज़ें बाहर की चल रही है, यानी कि आउटर वर्ल्ड, क्या कहलाता है इसको, इट्स आउटर, आउटर वर्ल्ड, यानी कि मैंने बाहर से ही ढूंढ के उसको, और बाहर से यानी कि उसके, यानी कि मैंने उसके प्रश्न का, क्वेश्चन का आंसर दे दिया, और आंसर कहाँ से दे दिया मैंने, इंटरनेट से, समझ गए। तो दिस इज कॉम्बिनेशन है, ये दे दिया। तो ये आपको मेरे हिसाब से तीनों चीज़ें समझ में। अब चौथी की बात करते हैं हम लोग। चौथी क्या है, एक्सप्लिसिट। एक्सप्लिसिट टू क्या, मैं टू आ रहा हूँ टैसिट। टैसिट का मतलब क्या है, अंतर्मन के ज्ञान की बात कर रहा हूँ हम लोग। अल्टीमेटली अब मान लीजिए जैसे सपोज मैं आपसे बात करूँ, आप आप सभी के साथ ही होता है ना, इसको बोलते हैं इंटरनलाइजेशन कहते हैं। इंटरनलाइजेशन का मतलब क्या होता है, जैसे आपका एग्जाम है तो एग्जाम के आप क्या करते हैं, प्रिपरेशन।
क्या करेंगे आप? आप करेंगे एग्जाम की प्रिपरेशन। और जब आप एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं तो क्या करते हैं, आप पढ़ते हैं किताबों से। आपके पास यहाँ पर क्या है, बुक्स हैं आपके पास, है ना। तो किताबें पढ़ के आप अपने अंतर मन के ज्ञान को बढ़ा रहे हैं, तो ये क्या कहलाएगा, इंटरनलाइजेशन, यानी कि आप क्या कर रहे हैं, इसको आंतरिक तौर पे आप चीज़ें सीख रहे हैं और आप समझ रहे हैं इसको। Is it clear? तो मुझे बताइए यहाँ पर ये चीज़ें आपको समझ में आई या नहीं आई, क्योंकि इट्स एन वेरी इंपॉर्टेंट जो भी लोग मुझे लाइव देख रहे हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर कमेंट्स पढ़ सक रहा हूँ उनके, ठीक है। तो it's can be little bit difficult. देखिए यहाँ पर ये सब चीज़, इसको क्या कहते हैं, इसको ये जो सारी चीज़ें आपने सीखी है इसके लिए इंपॉर्टेंट शब्द है, आप समय इसको कहते हैं N O N A K A, Nonaka. क्या कहेंगे, इट इज़ द नोनाका मॉडल. क्या कहलाएगा ये आपका, इट इज़ नोनाका मॉडल. मैं इसके बारे में और डिटेल में बात करूंगा। कहीं नाम सुना आपने नोनाका मॉडल? जी वेरी गुड इवनिंग। नाम सुना नोनाका मॉडल? नहीं सुना? मैं आपको दिखाता हूँ। Where is where is it is written. So it is written in the Nonaka model. तो आप यहाँ पर देखें, सो इट इज़ सिंपली, देखिए जितनी भी बातें करूँगा according to the syllabus, syllabus को आपको समझना, तो इट इज़ लिखा हुआ है, इट इज़ नोनाका मॉडल, ठीक है। नोनाका मॉडल और के एम सिस्टम जो है ये आपका it is about the knowledge management, ठीक है जी। इट इज़ नोनाका, नोनाका ने यही कहा, नोनाका नोनाका ने यही कहा कि देखिए यहाँ पर चार तरह की चीज़ें हैं और उन चार तरह की चीज़ों को मैंने यहाँ पर आपके लिए एक्सप्लेन करने की कोशिश करी। तो नोनाका मॉडल ही है ये, जो कि मैं और भी कई सारी चीज़ें, तो अल्टीमेटली देखिए यहाँ पर एक बार फिर से थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, जहाँ पर नहीं समझ में आया तो मैं एक बार फिर से आपको बता दूँ और इससे हम लोग शुरुआत करेंगे। आज की जो हमारी यूनिट है, पहली यूनिट यूनिट वन है। यूनिट वन का जो टॉपिक है नॉलेज मैनेजमेंट, हालांकि ये बहुत बड़ा टॉपिक है, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आएगी। मैं फिलहाल आपको एक ओवरव्यू के साथ लेके चल रहा हूँ ताकि आपको आरपीएससी के द्वारा जो आपको फोर्थ कमिंग एग्जाम है उसमें वहाँ पर कैसे तैयारी करनी है उसकी हम लोग बात करें। तो नॉलेज मैनेजमेंट जो है ये आपका टॉपिक है मूल रूप से। नॉलेज मैनेजमेंट के अंदर देखिए यहाँ पर चार चीज़ें आपकी है, डेटा है, इन्फॉर्मेशन है, नॉलेज है और विजडम है। इन चारों की कनेक्टिविटी आपको सबसे पहले पता होनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि डेटा है, डेटा को हम लोग जब प्रोसेस करते हैं it become the information and finally information is the knowledge for us, यानी कि हम उसको अगर काम में लेते हैं, यूज़ कर रहे हैं तो ये हमारे लिए नॉलेज है और उसी का हम अगर मान लीजिए ग्रैब कर रहे हैं, डाइजेस्ट कर रहे हैं या हमारे व्यक्तित्व के अंदर चीज़ें आनी तो वो आपका विजडम बन जाएगा, यानी कि बुद्धि बन जाएगी। देन उसके बाद हमने मैंने आपको एक और कनेक्टिविटी दिखाई, आप यहाँ पर देखें सीधी सीधी बात है। तो डेटा किससे कहते हैं मैंने आपको ये समझाया। देन इसके बाद इन्फॉर्मेशन है, इन्फॉर्मेशन के बाद आप नॉलेज के बेसिस पे आते हैं। नॉलेज आपको डिसीजन पावर देता है आपको, ठीक है। नॉलेज मैनेजमेंट मैंने आपको बताया दो तरह का नॉलेज है आपका, टैसिट है और आपका एक्सप्लिसिट नॉलेज है। और टैसिट और एक्सप्लिसिट को मैंने यहाँ पर थोड़ा सा आपके लिए एक्सप्लेन किया कि एक आपका मौन ज्ञान है, एक आपका स्पष्ट ज्ञान है। तो ये जो मौन ज्ञान है आपका, okay, so it's very simple. तो ये जो मौन ज्ञान आपको यहाँ पर दिखाई देता है, जी बिल्कुल, तो this is it can be your personal. इसके बारे में बहुत सारी बातें और स्पष्ट ज्ञान। अब मान लीजिए, देखिए मैंने अभी आपसे कहा कि यहाँ पर रीजनिंग और असर्शन के जो क्वेश्चन आते हैं एग्जाम के अंदर, जी ठीक है, तो आप जैसे जब भी आप बात करेंगे तो एग्जाम में अच्छा इसमें कोई भी किसी भी तरीके की चीज़ पूछी जाती है। आप एक आपको ऐसा सवाल घुमा फिरा के पूछा जाता है कि एक व्यक्ति जो है अपनी कंपनी में काम कर रहा है और उसको काम करते हुए जो उसको बीस साल हो गए, वो एक कंप्यूटर ऑपरेटर की तरह काम कर रहा है और इस उसके पास जो भी उसके पास जो हुनर है उसने आज दिन तक जो सीखा है उसके पास है, अगर वो किसी और को सिखाने की कोशिश करता है और वो उस कोशिश के अंदर जो है वो असमर्थ रहता है या उसको बहुत लंबा समय लग रहा है, तो इस तरह के नॉलेज को जो है आप क्या कहेंगे, या उसके व्यक्ति के पास किस प्रकार का नॉलेज है? It is simply tacit knowledge. ठीक है, लाइक मतलब ऐसा कुछ भी लाइक है ना, कोई भी डेफिनेशन या आपको कुछ भी शब्दावली पे, और ऐसा होता है ना, तो यहाँ पर आपसे कुछ भी घुमा फिरा के कैसी भी चीज़ अगर आपसे पूछे है तो आप इस तरीके से आंसर दे सकते हैं। Is it clear? तो बहुत सिंपल सी बात है। देखिए Knowledge Management की आज ये पहली क्लास है। मैं आपको इस Knowledge Management के बारे में केवल इतना सा ही बता पा रहा हूँ कि आपको नॉलेज क्या है और नॉलेज के प्रकार कौन-कौन से हैं, हमने वो बात करी है, और नॉलेज के प्रकार से देन उसके बाद अब यहाँ पर कन्वर्जन, क्योंकि कोडिंग ज़रूरी है और कोडिंग का मतलब मैंने आपको बताया कि देखिए यहाँ पर फॉर द कोड और कोडिंग का मतलब है एक प्रकार के नॉलेज को दूसरे प्रकार के नॉलेज के अंदर कन्वर्ट करना, ट्रांसफर करना। तो यहाँ पर हमने tacit to tacit, tacit to explicit, explicit to explicit and explicit to वापस से टैसिट, चार चीज़ें हैं। सोशलाइजेशन, एक्सटर्नलाइजेशन आपका है, देन उसके बाद आपका कॉम्बिनेशन है आपका, और फाइनली आपका इंटरनलाइजेशन है। तो इनके मैंने कई सारे एग्जाम्पल देकर जो है आपको यहाँ पर इस मॉडल को समझाने की कोशिश करी है। तो ये अल्टीमेटली आप इस तरीके से आप बात समझ पाएंगे। Is it clear? तो मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पर ये बात जो है आपको यहाँ पर समझ में आई होगी। Is it clear? Very good. कोई सवाल आपकी तरफ से अगर कोई प्रश्न है तो आप यहाँ पर डेफिनेटली आप मुझसे पूछ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्लास आपकी स्टार्ट हो गई। तो फिलहाल देखिए मैंने आपको जी E to E to T, E to T की देखिए आप ई टू टी का मतलब क्या है कि यहाँ पर, यहाँ पर किसी ने पूछा मुझसे ई टू, तो E to T, E to T का मतलब क्या है, एक्सप्लिसिट टू आपका टेस्ट, यानी कि एग्जाम जब आप अपनी तैयारी करते हैं, जैसे आप भाई आप बाहर जितने भी उपलब्ध संसाधन हैं उन संसाधनों के माध्यम से आप अपने स्वयं के ज्ञान को बढ़ाना चाहते हैं, आप अपने खुद के नॉलेज को बढ़ाना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, आप अध्ययन करेंगे। तो अध्ययन करना मतलब आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो एग्जाम की तैयारी में क्या करेंगे, आपके पास बुक्स हैं, पीरियोडिकल्स हैं, मैगजीन्स हैं, इन सबसे आपने पढ़ाई करी और पढ़ाई करने के साथ साथ क्या हो गया आपने तो एग्जाम की प्रिपरेशन करना, यानी कि आपको स्वयं तैयारी करना, यानी कि आपको अपना अध्यापन करना और अध्यापन के जरिए ही आप ये काम कर पाएंगे। Is it clear? तो यहाँ पर मैं उम्मीद करता हूँ ये बात आपको यहाँ पर ईजिली आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। तो क्लास है आपकी यहाँ पर और इट इज़ सिंपली देखिए यहाँ पर मैं प्रतिदिन आपकी रोज़ाना एप्लीकेशन के अंदर आपकी इसी प्रकार से यहाँ पर क्लास होगी, हम लोग इसी पे हम लोग बात करेंगे। और भी अगर कोई सवाल है आपका मन में तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, क्योंकि this is the first class, तो मैं फर्स्ट क्लास के अंदर आपको इतना ही कंप्लीट करूँगा। टैसिट और एक्सप्रेशन, अब नॉलेज के और भी कई प्रकार हैं आपके नॉलेज के, नॉलेज टैसिट नॉलेज को प्राप्त करने के कई सारे टूल्स हैं आपके, हम लोग नेक्स्ट क्लास में। और नोना का तो एक मॉडल दे रखा है आपका सिलेबस में, केवल एक मॉडल दे रखा है, इसके अलावा तीन चार मॉडल्स और भी हैं। तो जो तीन चार मॉडल्स और भी हैं वो हम लोग कल की क्लास में कंटिन्यू करेंगे ना। तो रोज़ प्रतिदिन इसी समय जो है आपकी यहाँ पर क्लास होगी और आप इस क्लास के माध्यम से आप सीख सकते हैं। अन्य बाकी चीज़ें आप पढ़ते रहें और जैसे ही टॉपिक आपका कंप्लीट होगा देन उसके बाद I will give you the question answer, यानी कि किस प्रकार से एग्जाम में आपके सवाल आ सकते हैं, हम, हम लोग उसके ऊपर बात करेंगे, ठीक है।
जी। नाउ इंपॉर्टेंट बात देखिए, यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण बात मैं आपको बता दूँ। देखिए जितने लोग मेरे साथी लाइव देख रहे हैं इस वीडियो को, तो दिस इज़, मैंने आपको सिलेबस एक्सप्लेन कर दिया, मैंने आपको यहाँ पर सिलेबस के बारे में आपको जानकारी दे दी है, ये आपको सिलेबस है। देन सिलेबस के अकॉर्डिंग देखिए यहाँ पर जितनी चीज़ें मैं आपको सारा डिजिटल कंटेंट भी मैंने आपको दे रखा है। यहाँ पर एक ये पहली परिभाषा जहाँ पर सामान्य अर्थों में देखिए यहाँ पर प्रिंटेड नोट्स भी सारे आपके ना, जितने भी मैंने आपको नोट्स बोर्ड पे लिखे हैं वो तो खैर आपको मिलते ही यहाँ पर। यहाँ पर प्रिंटेड नोट्स भी यहाँ पर लिखा हुआ है कि डेफिनेशन की बात करें नॉलेज हम लोग बात करें in the general sense the word knowledge means the definite, यानी कि सामान्य अर्थों में ज्ञान शब्द से तात्पर्य वो जो निश्चित जानकारी जो हम जो जानते हैं उसको हम लोग ज्ञान करते हैं। देन उसके बाद what is knowledge, then knowledge का भी जो है यहाँ पर अलग अलग प्रकार से दो तरह की चीज़ें हैं, ज्ञान क्या है, देन इसके ज्ञान की कैरेक्टरिस्टिक्स नेक्स्ट क्लास के अंदर इसको कंप्लीट करेंगे, ज्ञान के लक्षण क्या है, देन ज्ञान के प्रकार है। तो ये समस्त चीज़ें हम लोग नेक्स्ट क्लास के अंदर जो है यहाँ से कंटिन्यू करेंगे। ओके, सो एक इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको देना चाहूँगा, दिस इज़ टेलीग्राम चैनल. जिन्होंने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो टेलीग्राम चैनल ऐसे ज्वाइन कर सकते हैं और यहीं पर इसी चैनल के माध्यम से आपको समस्त जानकारियाँ या क्लास के बारे में जानकारी आपको यहाँ पर उपलब्ध रहती है। एक और इम्पॉर्टेंट बैच आज से आपका स्टार्ट हो गया है, फिफ्टींथ ऑफ जनवरी है। अगर किसी को जो Rajasthan College Librarian का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो इट इज़ इन द देखिए फाइव फोर नाइन नाइन का बैच है आपका, और जिसमें कंप्लीट आपको मिलेगी सारी क्लासेस आपको यहाँ से मिलेगी, live plus recorded paper one plus paper two, दोनों चीज़ें ना। तो दो सौ सैंतालीस पदों के लिए अगर आप यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं लाइब्रेरी कॉलेज लाइब्रेरी की, तो आपके लिए अभी भी सुनहरा मौका है। यहाँ से आज से ही यहाँ पर क्लासेस जो हैं आपकी स्टार्ट है, ठीक है। Then bilingual medium, daily live classes content, ये सब समस्त चीज़ों के साथ फैसिलिटीज़ के साथ आपको मिलेगी। और अगर आपने मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो आप मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। दिस इज़ द नंबर, और इस नंबर से भी जो है अगर आप चाहे तो संपर्क कर सकते हैं, तो ठीक है। So this is for the today's class. आज की क्लास के अंदर इतना ही। नेक्स्ट क्लास में मैं आपसे फिर से मुलाकात करूंगा, टॉपिक को यहाँ पर जो है हम लोग कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।